नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 24 February 2023 के बारे में। 24 फरवरी 2023 के दिन को किस तरह से और ज़्यादा अच्छा बनाना है, कहां पर कौन सी वैदिक रेमेडीज आपके लिए फायदेमंद रहेंगी, कौन से अफर्मेशंस और एंजल नंबर्स आपकी मदद करेंगे और साथ ही साथ क्या रहेगा गोल्डन विश टाइम, कौन सा वास्तु का उपाय आज घर की परेशानियों को करेगा दूर और घर में बढ़ाएगा आप सभी के बीच में बहुत सारा प्यार। अंत तक देखिएगा वीडियो को ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले यहां पर बात कर लेते हैं वैदिक उपाय आपको कौन से करने हैं। देखिए आज के दिन का जो स्ट्रक्चर यहां पर देखते हैं तो आज के दिन का ऑरा काफी ज्यादा स्ट्रांग दिखाई देता है, बट साथ ही साथ एक तरह से इमोशनली ब्रेकडाउन्स और इमोशनली गैप भी यहां पर दिखाई देते हैं। मतलब कि आप बाहर से तो काफी स्ट्रांग दिखेंगे और अंदर से कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा वीक महसूस करेंगे। किसी न किसी चीज को लेकर के बहुत सारी चीजें दिमाग में चल रही होंगी और इस वजह से थोड़ा सा आप अनस्टेबल कहीं ना कहीं यहाँ पर महसूस करेंगे। इस तरह की योग बनते हैं। अपने आप को स्टेबल रखने के लिए और अपनी एनर्जी को पूरी तरह से पॉजिटिव रखने के लिए आप सभी को आज ये रूप उपाय करने हैं, वैदिक उपाय, जिसकी वजह से आप सभी को काफी ज्यादा फायदा मिल जाएगा। सबसे पहली चीज, आज किसी भी विशेष कार्य के लिए अगर आप बाहर जाते हैं, कोई मीटिंग अटेंड करनी है, कोई डील साइन करनी है या फिर किसी से कोई मुलाकात करनी है, कोशिश करिएगा पहले तो कि थोड़ा लाइट कलर पहन के जाएं। व्हाइट कलर थोड़ा सा आप यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप पिंक कलर और लाइटिश रेड कलर जो आता है वो भी आप यूज कर सकते हैं, ये भी काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप सभी अगर कोशिश करें और व्हाइट चंदन का टीका लगा पाएं, नहीं तो कोई सा भी कलर का चंदन का टीका अगर आप लगा के जा पाएं तो ये आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर के आ रहा है। साथ ही साथ आज के दिन में आपके सभी के घर पे तुलसी का पौधा तो होगा ही होगा। आज एक घी का दिया तुलसी के पौधे के पास में प्रज्वलित करिएगा और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप कम से कम 21 बार जरूर करिएगा। इससे आपको काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, काम बनेगा, घर में सुख शांति बनेगी और पारिवारिक माहौल थोड़ा सा अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ आप सभी को क्या करना है, आज के इस दिन में कोशिश करें कि जो भी काम करें अपने इष्ट देव को पहले याद करें और उसके बाद अपने काम को करने की कोशिश करें। इससे भी आपके दिन में एक पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी और आपका काम कहीं ना कहीं बनता हुआ नजर आएगा। पार्टनरशिप में आज कोई भी काम नहीं करना है, किसी के भरोसे पर आज बिल्कुल भी नहीं रहना है, नहीं तो भरोसा भरोसा टूटेगा और आप सभी को परेशानी होते हुए नजर आएगी। तो अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स रखें, आराम आराम से काम करने की कोशिश करें और अपने काम पर ही पूरी तरह से फोकस करने का प्रयास करिए। मन अगर विचलित है, अगर मन नहीं लग रहा किसी भी चीज़ में, तो आप सभी एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आज सुबह जब भी अपने काम से बाहर निकलें उसी समय क्या करें, चीनी के कुछ दाने लेकर के अपने घर के आसपास कोई भी पेड़, खासकर कोई बरगद का पेड़ या पीपल का पेड़ हो, अदरवाइज कोई भी पेड़ हो जाए, नीम का भी चलेगा या कोई दूसरे भी चलेंगे, वहां पर छोटे छोटे थोड़े से चीनी के दाने बिखेर दीजिएगा ताकि वहां पर जो छोटे छोटे जीव जंतु होते हैं उन्हें आप खाने के लिए कुछ दें और वो आपको कहीं ना कहीं एक अच्छी ब्लेसिंग्स दें, जिससे कि आपके काम की रुकावटें दूर हों और आपका दिन पूरा शानदार तरीके से निकल जाए। इसी के साथ आप सभी घर में अगर सुख शांति चाहते हैं तो घर के लिए भी ये वास्तु उपाय आप कर लीजिएगा, जिससे कि घर में भी सुख शांति बनी रहेगी और पारिवारिक माहौल भी अच्छा रहेगा और साथ ही साथ हस्बैंड वाइफ के बीच में भी कहीं ना कहीं प्यार बनता रहेगा। कौन से उपाय करने हैं नोट करिएगा प्लीज। सबसे पहली चीज, घर में साफ सफाई तो रखनी ही रखनी है, साथ ही साथ आज घर के मेन गेट को और खासकर बेडरूम के गेट को पूरी तरह से साफ रखिएगा, गंदगी ना हो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। बेडरूम की जो बेडशीट्स होती हैं वो थोड़ी लाइट कलर की हो, आज उसे चेंज ज़रूर कर दें आप, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर कोशिश कर पाएँ लाइट क्रीम कलर या फिर पिंक कलर या फिर आपका रेड कलर का कोई भी अगर आपके पास हो बेडशीट तो उसे यूज़ करने की कोशिश करिएगा। बहुत ज़्यादा डार्क कलर ना यूज़ करें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज हस्बैंड और वाइफ कोशिश करें कि बेडरूम में अगर एक एक चाय का कप साथ में एंजॉय कर लें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा, प्रेम बढ़ाने के लिए काफ़ी है ये। और साथ ही साथ घर में पारिवारिक माहौल अच्छा करने के लिए आप सभी परिवार के सदस्य साथ में बैठ करके खाना खाएं आज के दिन, इससे भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। एक और विशेष उपाय आप कर लीजिएगा, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाएगा आज के दिन में, क्योंकि दिन का ऑरा बहुत अच्छा है, दिन की एनर्जी बहुत अच्छी है और क्योंकि कनेक्शंस बिटवीन द फैमिलीज आज बहुत शानदार बन सकते हैं, इसीलिए इस चीज़ को ज़रूर कर लीजिएगा। शाम के समय में परिवार के सभी सदस्य या परिवार की महिलाएं या फिर परिवार के सबसे बड़े सदस्य अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया जरूर प्रज्वलित करिएगा और प्रसाद के तौर पर भगवान के सामने चीनी के कुछ दाने और दो लौंग जरूर अर्पित कर दीजिएगा। और उसके बाद आप सभी क्या करें, वो प्रसाद के तौर पे ग्रहण कर लीजिएगा। लौंग जो है वो आप खाने में इस्तेमाल कर लीजिएगा और चीनी के दानों को भी खाने में या डायरेक्टली आप ले सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। आप ये छोटा सा उपाय करके देखिएगा, इससे बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आज के दिन में जो एंजल नंबर रहेगा ये भी काफी शानदार रहेगा, क्योंकि इससे भी आप सभी की बहुत ज्यादा मदद होगी और आप सभी की मनोकामनाएं पूरी करने के लिए ये लीजिए आज का एंजल नंबर जो रहेगा आपका 96121। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर जब भी आज आप रिकॉल करें, आप अपने लव, अपने इमोशंस, अपनी फैमिली के बारे में सोचने की कोशिश करिएगा, उनके बारे में कोई चीजें करने की कोशिश करिएगा।
उनके बारे में मेमोरीज को रिकॉल करने की कोशिश करिएगा, बहुत ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में जो अफर्मेशन है ये भी आप सभी के लिए काफी शानदार रहने वाला है। नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का अफर्मेशन आपको क्या करना है ध्यान रखिएगा। आज का अफर्मेशन है ऑल इज वेल, मतलब कि सब कुछ सही है। All is well and life is unfolding as it should. ये आपको बोलना है, all is well and life is unfolding as it should. इसका मतलब क्या है उसको भी समझ लीजिए, इसको कैसे यूज करना है उसको भी समझ लीजिए। सबसे पहली चीज, जब भी ये अफर्मेशन आप रिकॉल करेंगे, all is well and life is unfolding as it should, मतलब कि लाइफ में जो भी आप तक पहुंच रहा है उसे ऑटोमेटिकली पहुंचने दीजिए। किसी भी तरह का फोर्स मत लगाइए, किसी भी तरह के बहुत ज्यादा एनर्जी को यूज मत करिए। अपनी तरफ से जबरदस्ती का प्रयास करके किसी चीज को अपने तक लाने की कोशिश ना करें, क्योंकि आज जो डिफॉल्ट चीजें आपके पास आएंगी ये आपकी मदद करती हुई नजर आएंगी, बट जो चीज आज आप प्रयास के साथ, मतलब कि फोर्स के साथ जबरदस्ती अपने पास लेकर के आएंगे, वो चीजें ज्यादा टिकेगी नहीं। तो इसीलिए आज को आपको क्या करना है, अपने मन को पूरी तरह से शांत रखना है और सिर्फ just go with the flow, जो आ रहा है और जो मिल रहा है उसमें पूर्णतया सेटिस्फैक्शन ढूंढने की कोशिश करिएगा। यही आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा और लाइफ बहुत खूबसूरत है और आपका दिन भी उतना ही खूबसूरत यहां पर निकलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन का जो मैजिकल टाइम, जो गोल्डन टाइम रहेगा, जहां पर आप अपनी विशेष पूरी करते हैं और अपनी इच्छाओं को रखने का प्रयास करते हैं अपने मन की मनोकामनाओं को पूरी करने के लिए, आज गोल्डन विश टाइम आप सभी के सामने ये रहा। आज का जो समय रहेगा ये स्पेशली चार बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के छह बजे तक का समय रहेगा, जो कि काफी ज्यादा स्ट्रांग समय है, काफी ज्यादा अच्छा समय है। इस समय में आप सभी अपने मन की जो भी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं उन्हें आप बोलिएगा। सजेशन मेरा यहां पर यह रहेगा कि जब भी आप गोल्डन विश टाइम में अपनी मन की इच्छाओं को पूरा करने की कोशिश करें, कोशिश करिएगा कि परिवार के लिए, अपने प्यार के लिए, अपने रिश्तों के लिए और पारिवारिक संबंधों के लिए अगर कोई भी विश रखनी हो तो उसे जरूर रखिएगा। उससे आपके रिश्ते डेफिनेटली और ज्यादा स्ट्रांग होंगे और हर तरह से हर तरह की एनर्जी आप सभी की मदद करते हुए नजर आएगी। उम्मीद करता हूं कि आज का दिन शानदार जाए और आप सभी बहुत अच्छे से इस दिन को एंजॉय कर पाएं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।